Hello friend, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल easemyinvestment में। ADANI GROUP के शेयर में आज खबरों के बीच ज़बरदस्त उठापटक देखने को मिली। ग्रुप के जितने भी शेयर्स हैं वो लगभग लोअर सर्किट के साथ खुले और जो शेयर्स एफएनडो में हैं वो तो एक टाइम पे 25-30 परसेंट तक जो है करेक्शन इंट्राडे में देखने को मिली। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जिस तरह से भारी वॉलेटिलिटी ADANI GROUP के शेयर्स में देखने को मिल रही है, क्या यहाँ पे कोई खरीदारी का मौका बन रहा है और आने वाले टाइम में ADANI GROUP के शेयर में आप किस STRATEGY के साथ मोटी कमाई कर सकते हैं। आज ADANI GROUP के पूरे ग्रुप की बात करें तो लगभग चौवन हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल एक ही दिन में साफ हो गई और ये मान के चलिए कि लगभग पिछले कई सालों का सबसे बड़ा इंट्राडे लॉस जो है ADANI GROUP के शेयर्स में हुआ है। ये पूरा जो है आज जो करेक्शन आई वो उसके बाद स्टार्ट हुई जब ये न्यूज़ आई कि एनएसडीएल ने तीन एफपीआईज यानी फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स के अकाउंट को फ्रीज कर दिया है, जिनके पास ADANI GROUP के लगभग चालीस हज़ार करोड़ के आसपास के शेयर थे। उसके बाद तो ग्रुप के सारे शेयर डाउन सर्किट पे खुले और एफएंडो के शेयर्स में तो मारकाट देखने को मिली और लगभग जो है सारे ही शेयर पाँच से दस परसेंट की करेक्शन के साथ बंद हुए। ADANI GROUP की तरफ से स्टेटमेंट आई है कि ये जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं ये बिल्कुल फॉल्स हैं और यहाँ पर इन्होंने बोला है कि इस तरह की रिपोर्ट से ग्रुप की रेपुटेशन भी ख़राब होती है और इन्वेस्टर्स का भी काफ़ी बड़ा लॉस होता है। उन्होंने बिल्कुल क्लियर किया है कि जो कंपनी के अकाउंट हैं, एफपीआईज के जो अकाउंट हैं, उनको फ्रीज नहीं किया गया है। जिसके बाद हमने देखा कि निचले लेवल से स्टॉक काफ़ी ज़्यादा जो है संभल कर बंद हुए। अदानी एंटरप्राइजेज जो इनकी होल्डिंग कंपनी है वो एक टाइम पे 25-27 परसेंट के करेक्शन के साथ जो है ट्रेड कर रहा था और बाद में 6 परसेंट की करेक्शन के साथ बंद हुआ। ADANI GROUP की क्लैरिफिकेशन के बाद स्टॉक में सारे ही स्टॉक्स में एक निचले लेवल से सपोर्ट देखने को मिला, अच्छा खासा बाउंस बैक आया, पर फिर भी एक बड़ी करेक्शन के साथ स्टॉक बंद हुए। फ्रेंड्स, अब बात आती है कि इस उठापटक के बीच अब क्या STRATEGY होनी चाहिए। ADANI GROUP के लगभग सारे ही स्टॉक, अदानी ग्रीन्स की हम बात करें, अदानी टोटल गैस की बात करें, इसके अलावा अदानी एंटरप्राइजेस, अदानी पावर, लगभग सारे स्टॉक में मल्टीफोल्ड जंप देखने को मिला है। ADANI GREEN के स्टॉक की बात करें तो लगभग निचले लेवल से वो स्टॉक लगभग 20 गुना बढ़ चुका है। अदानी एंटरप्राइजेस लगभग 10 गुना। पिछले एक साल में तीन सौ, साढ़े तीन सौ परसेंट। अगर मैं पंद्रह सोलह महीने का डेटा उठाऊं या मार्च के लो जब कोविड की वेव के बाद अप्रैल में लो बनाया था वहां से उठाऊं तो लगभग लगभग सारे स्टॉक्स 10-10 गुना तक बढ़ चुके हैं। ADANI GROUP की मार्केट कैपिटल पिछले एक से डेढ़ साल में दस से बारह गुना हो चुकी है। स्टॉक्स बहुत ज़्यादा ऑलरेडी बढ़े हुए थे और शायद एक प्रॉफिट बुकिंग आनी चाहिए थी, इस न्यूज़ का भी उसको सपोर्ट मिल गया। इसके बाद में सेबी की भी जो है लगातार ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि सेबी जो है इस बात को प्रॉब कर रहा है, इन्वेस्टिगेट कर रहा है कि ADANI GROUP के शेयर जो लगभग 10 गुना 12 गुना तक बढ़े हैं पिछले एक साल में, वहाँ पर जो है कोई मैनिपुलेशन तो नहीं है। हालांकि काफ़ी मीडिया ने इस रिपोर्ट्स को पब्लिश किया है, पर यहाँ पर किसी भी तरह का कोई कंफर्मेशन नहीं है कि ऐसा कोई प्रॉब या इन्वेस्टिगेशन चल रहा है नहीं, और हम ईज़ my investment पर भी इस बात की पुष्टि नहीं करते, ये सिर्फ मीडिया रिपोर्ट्स की सोर्स से ही हम आपको बता रहे हैं। अब फ्रेंड्स, क्या कोई अपॉर्चुनिटी है बाय करने की या नहीं? पहले तो इस बात को समझिए कि ये स्टॉक इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं, चाहे आप किसी भी शेयर को देख लीजिए, अपने पीयर्स के मुकाबले में ये सारे शेयर्स जो हैं बहुत महंगा ट्रेड कर रहे हैं। इवन पावर शेयर्स के बारे में तो कहा जाता था कि वो कभी रिटर्न देते ही नहीं है। ऐसे में अदानी ग्रीन चालीस पचास रुपये से नॉन स्टॉप बारह सौ तक गया है। अब यहाँ पर जो है हर अच्छे न्यूज़ डिस्काउंटेड है और वैल्यूएशंस बहुत स्ट्रेच्ड हैं। पर फ्रेंड्स कहीं ना कहीं टेक्निकली जो है चार्ट्स पे स्ट्रांग है। हमने आज देखा भी है कि बड़ी करेक्शन के बाद बाउंस बैक आया है। तो यहाँ पर आपको दो तरह से ट्रेड करना है। अगर आप ADANI GROUP में एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर की तरह हैं, आप तीन से पाँच साल या मोटा मोटा मानिए कि एक साल के लिए भी शेयर में मिनिमम इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो अभी आप इन सारे शेयर से बिल्कुल दूर रहें। मार्केट में जब करेक्शन आएगी, सब्सटेंशियल करेक्शन आए, तो ही आप अपने फेवरेट शेयर जो आपका ADANI GROUP का है उसको बाय करने की सोचें। यहाँ पर बिल्कुल भी लॉन्ग टर्म के लिए अभी इन लेवल्स पे इन्वेस्ट ना करें और जो है आपको अच्छे लेवल आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगे। अब बात आती है ट्रेडर्स की। यहाँ पर फ्रेंड्स ये स्टॉक चार्ट पर मेरे को स्ट्रॉन्ग लगते हैं, सारे स्टॉक्स अच्छे हैं, लाइमलाइट में बने हुए हैं, मार्केट का ट्रेंड भी पॉजिटिव है। इवन आज भी जो बड़ी करेक्शन आई थी उसमें जिन्होंने खरीदा होगा एक अच्छा फ़ायदा हुआ होगा। इस न्यूज़ पे क्लैरिफिकेशन आती है तो इस, इन सारे स्टॉक्स में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। जो रिएक्शन था वो आज हो चुका है। तो जो ट्रेडर्स हैं और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाना जानते हैं वो एक ट्रेडिंग मूवमेंट के लिए ज़रूर खरीद सकते हैं, पर आप स्टॉप लॉस लगा के खरीदें, वो ऐसा ना हो कि आप ट्रेडिंग के लिए खरीदें फिर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड हो जाए, क्योंकि हमारा मानना है कि आने वाले टाइम में एक बड़ा करेक्शन, बड़े का मतलब कुछ ऐसा नहीं है कि स्टॉक कोई पचास साठ परसेंट उड़ जाएंगे, सब्सटेंशियल करेक्शन दस से पंद्रह बीस परसेंट का इन शेयर्स में आ सकता है और इन्वेस्टर्स को अच्छे लेवल मिलेंगे एक्यूमुलेट करने के लिए। फिलहाल इन्वेस्टर इन स्टॉक से दूर रहें और क्विक गेन के लिए कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करें। जो स्किल्ड ट्रेडर हैं, स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड करना जानते हैं, वो बाउंस बैक के लिए एक चांस यहाँ पर ले सकते हैं। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इन शेयर्स को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ईज़ my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.